Hello everyone and welcome to my channel Codon 3। और जैसा कि थंबनेल से आपको पता चला होगा कि ये वीडियो किस टॉपिक पे होने जा रहा है। बेसिकली मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे ज़्यादातर व्यूअर्स दो मिनट से ज़्यादा मेरा वीडियो नहीं देखते हैं। तो आ, ये एक, एक अपने तरफ से एक सफाई नहीं है, बल्कि ये इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि जो मेरे व्यूअर्स हैं वो इस वीडियो को ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज़ कर सकें, बजाय इसके कि वो एक मिनट तीस सेकेंड वगैरह देख करके वो वीडियो को बंद कर देते हैं। तो मैंने कई सारे पॉइंट्स को मैंने नोट किया हुआ है जो मैं इस वीडियो पे आपको एक्सप्लेन करना चाह रहा था, जिसमें मैं एक एक करके जाना चाहता हूँ। और ये पूरा वीडियो जो है उसको मैंने दो पार्ट में बांटा हुआ है, जिसमें एक है कि लैंग्वेज ऑफ वीडियो को मैं, यानी जो मैं चीज़ एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं उनको हिंदी में क्यों यूज़ करता हूँ, why I am explaining all topics in Hindi only, जबकि biotechnology even I insist my students to study in English and write the questions and answers English, but I still, मैं अभी भी बोलता हूँ कि आप हिंदी में ही, इंग्लिश uh, में ही आप अपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो। बट जब मैं कोई भी चीज़ एक्सप्लेन कर रहा होता हूँ तो उसमें मैं हिंदी की भाषा क्यों उपयोग करता हूँ। साथ ही साथ में टीचिंग जो है मेरे वीडियोस में किसी भी बुक का लाइन बाय लाइन वहाँ पे पढ़ाया जा रहा होता है, जिसमें कई सारे बच्चे <coughs> इनडायरेक्टली या डायरेक्टली मेरे तक ये मैसेज आता है कि it is getting quite boring, अगर सर लाइन बाय लाइन पढ़ा रहे होते हैं तो वो थोड़ा सा बोरिंग हो जाता है। तो मैं यूट्यूब वीडियोस बनाने के लिए जो निच होते हैं, ठीक है, तो जो भी निश है, नॉट निच, निश हैं, तो अगर मैं उन निश को टारगेट करता हूँ जिनको उनकी रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से मैंने ये डिसाइड किया कि ठीक है, मुझे कोई ना कोई रेफरेंस बुक से पढ़ाना है और उसका लाइन बाय लाइन बताना है। जो मैं ये दोनों चीज़ें मैं अभी आपको बताने वाला हूँ और कोई भी पॉइंट छूटे नहीं, इसलिए मैंने इसको पॉइंट वाइज करके नोट भी कर रखा हुआ है कि how I am going to discuss all these things. Right from beginning, जैसे मैं स्टार्ट uh, किया हुआ था तो मेरी पढ़ाई जैसा आप जानते हैं या कुछ लोग जानते भी हैं कुछ लोग नहीं भी जानते, तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने 2010 में एमिटी यूनिवर्सिटी नोएडा से एमएससी की हुई थी। और शुरू से मेरी स्कूलिंग्स चूँकि इंग्लिश मीडियम में रहा है, ग्रेजुएशन, पीजी और टेंथ और ट्वेल्थ इंग्लिश मीडियम से ही मेरी पढ़ाई हुई है। तो 2010 में मैं जब यहाँ लौट के आया था तो एक जनरल टर्म में मुझे सिर्फ एज अ विजिटिंग फैकल्टी के लिए बुलाया गया, ऐसा कोई परमानेंट जॉब नहीं था। आ, बताया गया कि आपको आना है और चूँकि if you are staying in if you are staying in Muzaffarpur तो why don't you come to the college and take some classes, यहाँ पे आकर के आप कुछ क्लासेस ले लो, इनस्टीड आपको इन रिटर्न आपको uh, कुछ पैसे पेमेंट कर दिए जाएंगे। तो 2010 में एक माइंडसेट था कि आप कुछ दिनों के लिए काम करने आ रहे हैं, एंड उस वक्त का एक बंदा जो uh, 2010 में मेरी उम्र कितनी होगी, 23 इयर्स सम मंथ्स, और मैं पीजी कंप्लीट करके बस कुछ दिनों के लिए घर आया हुआ था। I just visited some college और नेट जेआरएफ की तैयारी और आगे पीएचडी की तैयारी करनी थी, तो मैंने कहा कि मैं इतने दिन के लिए रुकूंगा। और 2010 में जो एक माइंडसेट था कि एक थोड़ा सा थोड़ा सा एरोगेंट एक यंग एज का लड़का है जो पढ़ाने जा रहा है, और at that time I I got some complaints against me as well, because uh, they used to say that कि the sir is coming in the class but they are not discussing anything in Hindi. वो लगातार मैं इंग्लिश ही में लेक्चर दिए चले जा रहा था और स्टूडेंट्स नहीं समझ रहे थे, तो मैंने उनको कहा था you will have to level up yourself to come to understand my things, so better you go back home, study from some books and then come in my class to understand कि आखिर मैं बता क्या रहा हूँ आपको। फिर 2011 आते आते तक में थोड़ा सा कुछ अजीब सा लगा, काम पसंद आ रहा था, पढ़ाना पसंद आ रहा था, पैसे आ रहे थे, लेकिन थोड़ा अजीब लगा था। और मैं कुछ, कुछ दिनों के लिए कुछ प्रोजेक्ट्स के लिए मैं दिल्ली चला गया हुआ था। दिल्ली से लौट के आने के बाद 2012 में जब when I started teaching, probably the Rajiv was first student of that batch, जब मैं वहाँ पढ़ाना शुरू किया तो मुझे ये चीज़ उस वक्त रियलाइज़ हुई कि एक डॉक्टर जो रिपीटेडली उनके पास में सेम प्रॉब्लम को लेकर के पेशेंट्स आते होंगे, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही टाइप की बीमारी के लिए वो अलग-अलग पेशेंट्स को सेम मेडिसिन चलाते हैं। मेरे कहने का मतलब, सरदर्द की जो दवा है एक पेशेंट को किसी और कारण से हो रहा होगा, दूसरे पेशेंट को किसी और कारण से हो रहा है। तो students of Bihar students of Bihar are facing these kind of problems, जहां एक लिंग्विस्टिक बैरियर एक बन चुका हुआ है। कई ऐसे बच्चे हैं जो अच्छा पढ़ना चाहते हैं, कुछ अच्छा करना चाहते हैं, लेकिन एक हेजिटेशन है उनके अंदर में कि वो चाह करके भी टीचर से बात नहीं कर पा रहे हैं कि जो चीज़ें पढ़ाई गई हैं या कोई अच्छे सोर्स से जहाँ से वो पढ़ रहे हैं उनको ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही है। When I came back in 2012 और मैं एक डिसीजन, मैं दिल्ली गया, दिल्ली से पूना गया हुआ था, पुणे से कुछ आ, बातें थी, वो फिर कभी किसी और बात में निकलेगी। वहाँ से जब मैं लौट करके आया, मैं फुल फ्लेजेड डिसीजन के साथ में आया हुआ था कि मैं यहाँ आकर के बिहार यूनिवर्सिटी को वापस से as a visiting faculty join करूँगा, पढ़ाना शुरू करूँगा, साथ में अपनी साइमल्टेनियसली तैयारी भी कर रहा हूँ और अगर आगे का कुछ प्लान हुआ तो चलेंगे। 2012 में मैं भी स्ट्रगल किया। 2012 में मैं पहली बार एक लैंग्वेज बैरियर को तोड़ना चाह रहा था कि जो स्टूडेंट पढ़ना चाहते हैं, ज़्यादातर बायोटेक और Microbiology में जो स्टूडेंट्स एडमिशन ले रहे होते हैं, खासकर बिहार यूनिवर्सिटी में, तो वो नॉर्मल आईएससी करके आए रहते हैं, गांव या ग्रामीण इलाके से आए हुए रहते हैं। उनमें से ज़्यादातर बच्चे ऐसे नहीं हैं जो इंग्लिश मीडियम से उन्होंने पढ़ाई की हुई है।
और ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जब वो ग्रेजुएशन में आए हैं तो उनको कहीं ना कहीं जो नॉलेज है उसमें कहीं भी उनके अंदर में ये नहीं होना चाहिए कि because of English they are incapable of understanding what has been written in the book, और जो भी अच्छी किताबें हैं वो पढ़ने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं। दूसरी चीज़ें जो हैं, अब आपके पास में 2015 तक आते आते तक में आ, कहीं ना कहीं कुछ ऐसा लग रहा था कि एक सैचुरेशन पॉइंट पहुंच चुका हुआ है। यानी मैं भी तीन साल से पढ़ाते पढ़ाते एक सॉर्ट ऑफ नोट्स को मैंने तैयार कर रखा था और वही चीज़ें मैं हर साल डिलीवर करते जा रहा था। और आप लोगों को भी पता होगा कि 2015 में Codon 3 जो मेरा इंस्टीट्यूट है, मैंने उसको अपने फादर के साथ मिल करके एस्टैब्लिश किया हुआ था, जिसका पर्पस न सिर्फ ट्रेनिंग देना है, रिसर्च बेस्ड बेसिक ट्रेनिंग्स देना होता था, साथ ही साथ में 2015 में पहली बार हम लोग डिजिटल एपरेटसेस को यूज़ करके हम लोगों ने पढ़ाना शुरू किया। जो भी 2015 के आसपास के मेरे students होंगे वो इस चीज़ से कोरिलेट करेंगे। शायद 2015 में मैंने फर्स्ट टाइम आपको प्रोजेक्टर्स लगाए थे, फिर प्रोजेक्टर लगाने के बाद उसका रिजोल्यूशन और हीटिंग प्रॉब्लम हुआ। We ended it ended up using LED screen of like 53 inch का एक एलईडी स्क्रीन यूज़ किया हम लोगों ने। फिर एलईडी स्क्रीन को लैपटॉप से कनेक्ट करके जितने भी डाटाज होते थे, पढ़ाने का तरीका को मैंने चेंज किया कि ये सिर्फ नोट्स और वाइट बोर्ड और मार्कर को हटा करके कई ऐसे डायग्राम्स हैं, कई ऐसे फार्मूलाज हैं, कई ऐसे टॉपिक्स और डिस्कशंस हैं जिसको हम लोगों को डिजिटली दिखाना पड़ता है ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ सके। YouTube की जहाँ तक बात है तो ये तो 2017 से मैं YouTube पे आया और वो भी उस समय में एक, एक पागलपन कहिए कि फिटनेस के लिए फ्लड आया हुआ था तो क्लासेस नहीं चल रहे थे, तो फिटनेस के लिए हम लोग साइकिल चलाया करते थे। तो मॉर्निंग में उसके वीडियोस को मैं सिर्फ वहाँ पे अपलोड कर देता था और यूट्यूब को मैं समझता नहीं था कि आखिर क्या है क्या नहीं। पैंडेमिक जो है वो बहुत सारी चीज़ों को चेंज किया और एक फ्रीडम जो होता है एक टीचर्स का हर फील्ड में, आप जिस फील्ड से भी यूट्यूब में हैं या जो भी लोग हैं, चाहे ओपन म्यूज़िक्स हों, बड़े अच्छे अच्छे आर्टिस्ट्स हैं, तो उनको एक एक दूसरे लेवल का फ्रीडम मिलना शुरू के हुआ। तो मैंने 2020 में मैंने ये रियलाइज़ किया कि एज अ टीचर मुझे भी यहाँ पे फ्रीडम चाहिए ताकि मैं खुल करके एक सिलेबस के बाउंड्री से बाहर निकल करके मैं अपने बच्चों को कुछ डिलीवर कर सकूँ जो उनके लिए हेल्पफुल होगा। देन मैंने सबसे पहला शायद कोई यूजीसी का एक मेरा लेक्चर था, यूजीसी सेमिनार का, जिसका मैंने उस वीडियो को अपलोड किया। एंड देन धीरे धीरे मैंने पहले यूट्यूब को समझना शुरू किया कि रैंडमली वीडियोस को नहीं अपलोड करना है, ऐसा कुछ करना है जो एक म्यूचुअल बेनिफिशियल हो, बच्चों को भी हो और मुझे भी काम करने में थोड़ा सा मज़ा आए।
तो ये तो था कि YouTube तक आते आते लैंग्वेज को मैंने इंग्लिश से फिर हिंदी में क्यों किया, और भाई बहुत दिक्कत हो रही थी, बहुत दिक्कत, क्योंकि आप एक ऐसे बैकग्राउंड से, ठीक है मैं बिहार से हूँ, मैं भी बिहारी ही हूँ, लेकिन आपका एजुकेशन सिस्टम शुरू से ऐसा, आप उस एजुकेशन सिस्टम से आए हुए हैं जहाँ आपको एक लाइन भी हिंदी नहीं पढ़ाई जाती है। और तब फिर आप बच्चों के प्रॉब्लम्स को और उनके बेसिक्स को समझ करके और उनके हिसाब से वीडियोस को तैयार करना पड़ता है ताकि उनको समझ में आ सके कि एक्चुअली में सब्जेक्ट क्या है, उनमें के प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जा रहा होता है। जहाँ तक लाइन बाय लाइन की बात है तो we have been so fortunate being a kid of not very hi fi family, एक lower middle class middle class family से हम लोग आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पेरेंट्स ऐसे थे हम लोगों के जिनको ये भरोसा था कि इसको अगर बुक की ज़रूरत है तो वो बुक परचेज करके हमें प्रोवाइड किए हुए थे। 2002-2004 के आसपास में you we use to buy a book of eleven twelve hundred rupees. आज अगर मैं 2021 में भी अगर किसी बच्चे को कहता हूँ बारह सौ रुपये की किताब है आप खरीद लो, और ये एक किताब नहीं ऐसी कई सारी किताबें खरीदनी पड़ेंगी, तो उनको एक डाउट होता है कि ये खरीदना है या नहीं खरीदना है। तो कहीं ना कहीं हम लोग अपने एज में, अपने एज में इन सारी चीज़ों को, बहुत महँगी बुक्स को हम लोगों ने परचेज़ किया। I have a personal collection of more than eighty thousand one lakhs rupees book. I have my own personal collection. Just tell the name and tell the writer's name. किसी भी एक फील्ड के अच्छे राइटर का नाम बताइए। बायोकेमिस्ट्री की लेनिंगर भी है मेरे पास, वोइट एंड वोइट भी है मेरे पास। अगर आप इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करते हैं तो विल्सन वॉकर की किताब मेरे पास एकमात्र बुक है विल्सन वॉकर की, which is I feel like that is more than enough. Cell biology की मेरे पास चार किताबें हैं, जेनेटिक्स के मेरे पास कम से कम दो या तीन किताबें हैं, जीन सेवन से लेके क्लूग एंड क्यूमिन से लेके सब कुछ है, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी ऑफ जीन है। तो ये सारे मेरे अपने पर्सनल कलेक्शन रखे हैं। लेकिन जब आप एज अ टीचिंग प्रोफेशन में आते हैं तो न सिर्फ आपको, क्योंकि एमएससी के समय तक में, पीजी तक में हम लोग भी ये थे कि हाँ चलिए भाई नोट्स पढ़ लेना है और किसी तरीके से एग्ज़ाम असाइनमेंट्स वगैरह में हम लोग का ज़्यादातर समय बीत जा रहा था। When we came into a teaching profession, मेरा अपना मानना था कि आपको अपने नॉलेज को हर रोज़ अपग्रेड करना पड़ता है। अभी रिसेंट डेवलपमेंट में क्या है कि किसी भी हाल में अगर मैं किसी टॉपिक को डिस्कस कर रहा कर रहा होता हूँ तो अब मेरे लिए ये कंपलसरी हो चुका है ग्रेजुएशन और एमएससी के लड़कों को कि अगर मैं कोई टॉपिक को डिस्कस करता हूँ तो उसमें किसी न किसी रिसर्च या इंडस्ट्री के एग्जाम्पल्स को मैं लेकर के आता हूँ कि अगर आपने ये चीज़ पढ़ा है तो इससे रिलेटेड रिसर्च ये होता है, इसमें ये इंस्ट्रूमेंट को यूज़ किया जाता है और यहाँ पे इन इन चीज़ों से पढ़ाई की जाती है।
तो अपने आप को अपग्रेड करने के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चे ऐसे हैं जो वो इतने कॉस्टली बुक्स को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। 2021 में इंटरनेट से लेकर के डाटा तक में इतने ज़्यादा चेंजेस आ चुके हुए हैं कि those all books are available in soft copy. Even this tab, this tab I bought in, uh, 2020 अक्टूबर के आसपास में मैंने इसको परचेज़ किया था। मेरे पास मोर देन 60 बुक्स हैं जो मैं इसमें कैरी कर रहा होता हूँ। It is hardly 600-700 grams of tab, और मैं लैपटॉप के बजाय मैं इसको अपने बैग में डालता हूँ और किसी भी समय में 60 किताबें मेरे साथ चल रही होती हैं। 60-70 बुक्स हैं। नंबर ऑफ पीडीएफ्स तो मैं काउंटलेस, मुझे मालूम नहीं कि कितना है कितना नहीं। लाइन बाय लाइन पढ़ाने का पर्पस क्या है कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आप, अ, लेनिंगर बुक, बुक, बुक को उठाइए और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, एक एग्जांपल ले लीजिए, song oxygenic non oxygenic photo, uh, synthesis in bacteria, green और, अ, पर्पल बैक्टीरिया, या किसी का भी आप एग्जांपल ले लीजिए, म्यूटेशन रिपेयर मैकेनिज्म जो अभी मैं पढ़ा रहा हूँ, इन सब टॉपिक्स का नाम बता रहा हूँ। If I expect the student कि आप मेरे नोट्स के बाद में या मेरे पढ़ाने के बाद में, भाई 11 साल से मैं ये चेक कर रहा हूँ, मैं ये स्टेटमेंट एक या दो दिन में नहीं दे रहा, लेकिन मैं ये अगर एक्सपेक्ट करता हूँ आपसे कि क्लास में नोट्स से पढ़ाने के बाद में आप जा कर के घर में इन किताबों को पढ़िए, तो दो प्रॉब्लम है। पहला, आप ये बुक्स अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। माइंड कीजिएगा कि मैं उस स्टेट में पढ़ा रहा हूँ जहाँ ज़्यादातर बच्चे किसान घर से आते हैं, <clears throat> बहुत ही एवरेज इनकम से वो आ रहे होते हैं, तो मैं उनको पुश भी नहीं कर सकता कि नहीं आपको ये किताबें परचेज़ करने की ज़रूरत है। और सेकंड चीज़ क्या है कि अगर वो किताब कहीं ना कहीं से मैनेज या प्रिंट आउट या ज़ेरॉक्स भी करा लेते हैं, they go back home and they do not study. तो यूट्यूब के वीडियोस के लिए जो निशेस सर्च करने थे, तो मैंने ये निश सर्च किया कि मेरे सारे के सारे वीडियोस बिहार और बिहार यूनिवर्सिटी और हिंदी भाषी क्षेत्र के students के लिए होगा और इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका भी कारण मैं बताऊंगा क्यों। और उन प्रॉब्लम उन बच्चों के लिए है जो किसी भी रेफरेंस बुक को लाइन बाय लाइन पढ़ना और जानना चाहते हैं, ये वीडियोस सिर्फ उन्हीं को फ़ायदा करेगा। अगर आप एग्ज़ाम के एक रात पहले चाहते हैं कि रोहित सर का वीडियो में कुछ 10 पॉइंट आपको ऐसा मिल जाए जो पूरा का पूरा सिलेबस आपके वीडियोस को देख करके संभव हो आप क्रॉस कर जाएं, मेरे वीडियोस में वो टॉपिक नहीं हो सकता है। My students are facing a problem from the rural areas. They don't have teachers in their schools, they don't have, uh, professors or lecturers in their, in their colleges. So they are facing the problem that none of the teachers are available, none of the professors are available who are going to take the cl- classes on a regular basis. That is why my video uploaded video, videos are going to be 25, 30, 35 minutes long, so that when you are watching these videos, you will feel like you are attending a lecture.
That is why I am uploading that much of long videos. I can edit it down, like मैं उसको एडिट करके छोटा कर सकता हूँ, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो ये जो लाइन बाय लाइन पढ़ाने का नेचर है वो इसलिए है कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप करे कि आपने किसी भी किताब का लाइन बाय लाइन पढ़ा हुआ है, और मुझे ये फीडबैक मेरे बच्चों से मिलता भी है। फॉर्चुनेटली ये वीडियो थोड़ा लेट से आ रहा है। मॉर्निंग में मेरे एक स्टूडेंट का वीडियो आया था, कॉल आया हुआ था, सॉरी <laughs> कॉल आया हुआ था, और उसने ये बात बोली कि sir he is very sweetheart, sweetheart Mayank, और वो बाहर गया हुआ है अभी। वो बोला कि सर मुझे इलेक्टिव पेपर में बायोकेमिस्ट्री और इंस्ट्रूमेंटेशन चूज़ करना है, हालांकि मैंने मन बना रखा है, लेकिन still I am asking you कि दोनों में से बेहतर कौन होगा। तो मैंने उनको एक ही बात कहा कि Mayank, since you are applying for job after your PG, I would suggest you to opt for instrumentation so that you will learn a lot of machine which is used in industries and research. So अभी आप जितने भी आप देखेंगे की स्किल्स वगैरह में आपको अपने इंस्ट्रूमेंट्स को ऐड करना पड़ता है। अगर अगर आप इंस्ट्रूमेंट को अपने सीवी में ऐड नहीं किए हुए हैं तो they are rejecting your CVs. So I suggested him कि ठीक है आप ये कर लो। तो उसका भी वही फीडबैक था कि हाँ सर कि बायोकेमिस्ट्री तो हम लोग सेकेंड ईयर में पढ़े ही हुए हैं, और, और जितने भी बच्चे अभी, अभी इस साल 2021 में जिनको भी मैं बायोकेमिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ, I am directly teaching from the Harper और, और Lehninger and nothing less than that. कहीं से कोई नोट्स वोट्स निकाल करके बायोकेमिस्ट्री नहीं है। आपको ये कंपलसरी है कि आपको हार्पर और लेनिंगर से ही पढ़ना है। लिंग्विस्टिक प्रॉब्लम का क्या इश्यूज हो रहा था जो मैं बता रहा हूँ कि मेरे इंटरव्यूज़ हुए हैं पिछले एक महीना में और मेरे सीवी को रिजेक्ट किया गया है कुछ की स्किल्स में, जिसमें ये चीज़ें लिखी गई हैं कि आपको कन्नड़, मलयालम या बंगाली या तेलुगु, तमिल ये सब लैंग्वेज आना चाहिए इंग्लिश के साथ साथ में भी। तो इसका मतलब है कि मैं सिर्फ इंग्लिश में पढ़ा रहा हूँ, दिस इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट. एक रीजनल लैंग्वेज जिसमें आप अपने लेक्चर को उसको इंग्लिश और रीजनल लैंग्वेज को मिला करके पढ़ाइएगा। I am about to upload a video to one of the recruiters and they have asked me that all of your videos should be in English only because we are about to teach the Tamilian students. So, तो एक तो रिक्वायरमेंट है, तो तब मुझे और भी ज़्यादा अंदर से बूस्टअप मिला कि नहीं, अब ये हिंदी और इंग्लिश को मिला करके अगर मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मेरा एरिया फिक्स है कि which of type of students I am going to target, that I have to teach those students only, those who are interested in understanding the topic according to the reference book. और अगर उनको कुछ इंग्लिश में प्रॉब्लम हो रही है तो उनको हिंदी में भी समझाने में मुझे कोई गुरेज नहीं है। और अभी रिसेंटली मैं उस स्टूडेंट का नाम नहीं लूँगा बिकॉज वो he is a very new student of mine, तो उन्होंने ये बात कहा कि अभी मुश्किल से दो तीन चार सेशंस ही मैंने ऑनलाइन क्लासेस लिए हुए थे। तो मैंने उनको ये कहा कि भाई आ, सर मुझे समझ में नहीं आ रहा है when I am going through line by line, but धीरे धीरे मैंने उनको कहा कि आप जस्ट सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन समय दो, आपको समझ में आएगा कि किताबों में क्या लिखा हुआ है।
ठीक है। So this was all about मैं कि मैं ये YouTube channel हिंदी और बाकी सब्जेक्ट्स में क्यों बना रहा होता हूँ। स्टे ट्यून। जितने भी लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे होते हैं प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ में मैंने भी पहले वाले वीडियो में बताया कि मेरे पास एनफ वीडियोस हैं जो मैंने ऑनलाइन क्लासेस में रिकॉर्ड करके रखा था। एक एक करके हर रोज़ एक एक वीडियोस अपलोड होते चले जा रहे हैं। साथ ही साथ में आपको एक रैंडम टॉपिक पे हर रोज़ कुछ ना कुछ वीडियोस मिलते रहेंगे। Thank you guys and thank you for your patience. जो लोग भी यहाँ तक जुड़े हुए हैं, हाँ बीच में एक और मैं ऐड कर रहा हूँ ऑब्वियसली कि मैं आ, आप लोगों से ये सवाल ये करना चाहता हूँ, पुट ऑन करना चाहता हूँ कि we are ready, I am I am I am available for collaboration with any kind of institutions who are keen to conduct online classes. अगर कोई भी इंस्टीट्यूशन है जो ऑनलाइन क्लासेस के लिए कोलैबोरेट करना चाहता है, they want me to take some classes from the NEET to M S C, eleven twelve से लेकर के एम एस सी तक के जो टॉपिक्स हैं उसके लिए मैं अवेलेबल हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं मेरे से क्लास करवाने में तो आज you can just call me up. नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपना नंबर व्हाट्सएप का डाला हुआ हूँ, you can contact me, I am available to take online classes. Thank you so much.